नमस्कार स्वागत आपका वन इंडिया हंदी में मैं हूं तलहा बिहार की दो विदान सवासीटों तारापूर और कुशेस्वर स्थान पर 30 अक्टूबर को उपचुनाओ होगा ऐसे में राष्ट जनता दल प्रमो के लालू प्रसाद यादों ने वो ध्वार को तारापूर में चुनाओी सभा की लालू यादों ने लोगों को सम्मोधित करते हुए कहा की मैं नितीस कुमार की सरकार का विसरजन करने आया हूं जिसे तेजस्वी ने सुरू किया और अब मैं इसे पूरा करने आया हूं आपको बता दे कि लगवक तीन साल के बाद लालू यादों पटना वापस आये हैं चुनाओी सभा में वो अपने पुराने अंदाज में नजर आएं लालू यादों की चुनावी सकरीता ने इस उप चुनाओं में बीजेपी की अगवाई वाले अंडिये और राजे के मुख मंतरी नितीस कुमार की परिसानी और बढ़ा दी है वहीं जन्सभा में लालू यादों ने नितीस कुमार को रोजगार के मामले पर घेरते हुए कहा की सरकार सभी मोर्चों पर विफल रही है दरसल दोयर बीस विदान सभा चुनाओं में तारापूर सीट जेडियू की जोली में आई थी लेकिन इसी साल अपरेल में विधायक मेवा लाल चौधरी की मौत के बाद हो रहे उप चुनाओं में एंडिये इसे फिर से अपने पास रखना चाहती है इसको लेकर बीजेपी और जेडियू की तरफ से तमाम दिगजनेताओं की फाज परचार के लिए लगाई गई है हलाकि इस सीट को अपने पास बरकरार रखना एंडिये के लिए आसान नहीं होगा दरस अलिस उप चुनाओं में लालो यादाओं ने वैसे उमिदवार को टिकट दे कर बीजेपी और जेडियू के लिए नई चुनावती खड़ी कर दी है वहीं इस विदान सभाय की बात करें तो यहाँ यादाओं मददाताओं की संक्या 50,000 से जादा है इसके बाद 45,000 कुसवाहा और 30,000 वैसे मददाता सामिल है इस निर्वाचन छेटर में 20,000 से यादा मुस्लिम और अपरकास्ट के 30,000 लोग और 10,000 पासवान है आर जेडी का काईडर वोट जहां यादाओं माने जाते हैं तो वहीं पार्टी के जरिये वैसे उमिदवार बनाये जाने से यहां लडाई काफी दिल्चस्प हो गई है आपको बता दे कि आर जेडी के उमिदवार को 20,000 के चुनाओं में सिर्फ 7,000 वोट से हार का सामना करना पड़ा था ऐसे में बीजेप्य और जेडी यू इस सीट को निकालने के लिए लडी चोटी का जोर लगा रहे हैं इस खबर फिलाल इतना ही देश और दुनिया के ताय तरीन अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ